अस्सलाम अलेकुम कैसे है आप सब उम्मिद करती हूँ आप सब ठीक होगे और अल्ला ताला का शुक्र है मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ अल्ला ताला आप सब का अपनी हिव्जवा अमान में रखे तो दोस्तों आज मैं आप लोगों के साथ अपना गुरोसरी हॉल शेयर करने वाली हूँ और ये वन वीक का है क्योंकि हम जो किरायना लाते है वो वन वीक का ही लाते है क्योंकि हमारा महीने का ऐसा कोई बजट नहीं है क्योंकि हमारी जो हमारा जो पैसा आता है वो हफते का ही आता है तो इस वज़ा से हमारा हर सामान और हमारा हर बज़ेट हपते के हिसाब से रहता है तो बस वही मैं आप लोगों के साथ शेयर करना चाहती हूँ तो अगर पसंद आए तो पिलीज लाइक कर दीजिएगा और आप लोगों के कुछ सवाल होगे तो वो भी आप मुझसे पूछ सकते हैं तो चलिए फिर देखते हैं ग्रोसरी हॉल तो देखिए दोस्तों अभी मैं आप लोगों को एक एक करके चीज़े बताती हूँ तो यह है शकर और यह दो किलो है वैसे तो हम एक ही किलो लाते हैं लेकिन अभी हमारी दल सुन रहे थे लोगड़न वगेरा का तो इसलिए हजबेन ने थोड़ा थोड़ा ही सामन बढ़ाया है बस एक दो चीजी वड़ा के लाए है तो शकर ये दो किलो है और ये दाल है तो वो हम दाल भी ज्यादा है ये आदा किलो है नहीं तो कम ही लाते है और उसके बाद एक संतूर है और उसके बाद है ये एक चालिस वाला चाय का पेकिट आता है वो है और उसके बाद दो दस वाल पर लाल मिर्च का पेकिट उसके बाद यह हल्दी का पेकिट और तेल लाते है वह पाउच वाला नहीं लाते हैं जो रिफाइंड ओई लाता है खुला वही लाते है तो वैसे हम एक किलो ही लाते है हफते का लेकिन इस बार दो किलो लाए है तो बस और हाँ दोस्तो इस में से कोई एक या दो चीज इदर उदर हो जाती है जैसे अगर किसी हफते में एक डाल लेके आए तो अगले हफते दूसरी कोई डाल या फिर जीरा वगेरा छोले तो ये थोड़ा इधर उदर हो जाता है बाकी का तो सब यही रहता है और देखिए अभी ये एक तेल का पाउच है जो बालों में लगाने का कोकोनट ओल होता है और उस इतना हाइफाय सुसाइटी वाले नहीं है हम लोग की बहुत जादा बच्चों के लिए भी लाके रखे तो बस यही जितना होता है उतना करते है और ये मैगी मसाला है तो ये दो पैकिट ही लाते है वैसे तो लेकिन इस बार ये चार पर एक फिरी था तो बस पास लेके लाने को तो इसके लिए उसके लिए ख़जूर का पैकिट लेके आए है और ये जो दो कागज वाली पुरी आप देख रहे हैं तो इनमें ये जो एक है इसमें मूंकी डाल है तो ये कागज इसका फट रहा था और दाल हमारी गिर रही थी तो इसलिए मैंने से स्क्वे में रख दिया है तो इसमें डाल है आप लोग ने देखा होंगा और डाल भी मूंकी अभी इसलिए थोड़ा ज़्यादा लाए क्योंके बेबी का सेरेलेक्स बनाना था और सेरेलेक्स में मैं मूंकी डाल डालती हूँ वो मैंने आप लोगों के साथ शेर किया है अगर किसी को देखना हो किसी के गड़ चोटा बेबी है तो सेरेलेक्स की रेसेपी आप देख सकते हैं और ये दूसरे वाले में रवा है तो रवा भी हमारा इतना फिक्स नहीं रहता लेकिन अभी बस बेबी के वज़े से ला रहे ह है क्योंकि कभी कभी मैं उसे कभी से रेलेक्स और कभी कभी ये रवा बना कर देजेती हूं तो देखिए ये है मिडल क्लास ग्रोसरी हॉल तो बहुत कम सामान है लेकिन हमारी ज़रूरत के हिसाब से पूरा है और आप लोगों को पसंद आए तो प्लिज लाइक कर लीजिए और सब्सक्राइब कर दीजिएगा मिलती हूं मैं आपसे अपने नेक्स वेडियो में अल्लाहाफिज